कि आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक लेकर मैं मनोविकार सेक्स रोक सम्मोहन तथा व्यस्टन मुच्च तक यू महाराष्ट में अकॉला में प्रैक्टिस करता हूं कभी सारे माबाप बच्चों को लेकर मारे पास में आते हैं उनको भी मोबाइल एडिक्षन है वाट्सएप का एडिक्षन इंटरनेट का एडिक्षन यूट्यूब का एडिक्षन मुवीज या गेम्स खिलने का एडिक्षन मैं उनको बलता हूं कि बच्चों को सौंसकार ही न करना है तो जिसका काम है वह उसने ही करना हैं समजो घर में मोग है है तो जो ő जिसका काम हो उस और कहीं वो कर लेगा ऐसा नहीं जो काम जिसका है वो काम उसने ही करना है तो काम का यदि बटवार होता है घर में तो वह वही काम करेगा और वो समय पे करेगा जो समय पे बोला हो समय पे वो काम करेगा और जिसका जो काम है वो उसने ही करना चाहिए तो एक वह है नंबर दो जब का तब करना चाहिंए जो समय पे बोला वो समय पर न पर ही करना चाहिंए और वो हम अनुशासंत्र प्रियता लोगों में बच्चों में हम ला सकते हैं जैसा कोई मेरे पास में वेक्ति आया, उसने बोला कि मुसे 500 रुपे उधार दो, मुसे चाहिए, मैं उसको 500 रुपे दे दिये, उसने बोला में दो दिन बाद में आपको वापस कर दूँगा, अब उसके दो दिन अभी तक आने के चार मेने हो गए, तो जबान को कोई किम्मत यह लगाइए, वहीं रखने है, जैसा रखना चीह है, वैसा ही रखना चीह, रात का अंदिरे भी हमको समझे चस्मा चाहिए और नहीं मिल रहा है तो अपने हाथ डाल दिया तो चस्मा में बिलना चीह, या चाबी, हर दम ऐसे होता है कि घर में दो-तिन कार चलाने वाले है, और हदम यह problem होता है कि जो चाबी है कीज जो है कारके वो मिलती नहीं है वो कहीं पड़े रहेंगे किसके पास में रहेंगे परस में रहेंगे और मिलेंगे नहीं या कहीं भी डाल देंगे परस डाल देंगे जूते कहीं भी फेक देंगे socks जो है वो कहीं भी डाल देंगे कपड़े कहीं भी रहेंगे तो जहां का महाँ वो चीज रखने का है और वो रखते है तो और समय पे रखना है वो रखते है तो बहुत अच्छे अनुशास दाएंगे और workability आएंगे काम करने योग्या परिस्थिती होंगे और चाहता चाहता है जैसे को वैसा मतलब जैसे का वैसा जैसे का वैसा मतलब जैसा करना चीए वैसा ही करना है जैसा करना चीए वैसा ही करना चीए मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि जिस तरह से मुझे मालू है कि कोई चीज करना है उसी तरह मैंने करना है कोई शॉटकट नहीं जो ग्यान मुझे है वो ग्यान का पुरा इस्तेमाल करते कोई शॉटकट न वापरते कोई शॉटकट का इस्तेमाल न करते जैसा हम उसे मालू है वैसा मुझे मैंने पूरा ग्यान देखे और वो भी समय पे करना चाहिए उसको बोलते हैं जैसे का वैसा कोई कटिंग करना नहीं कोई शॉटकट नहीं है तो यह हम चार चीज़े हम हमारे रोज की जीवन में वापरते हैं और वैसचे बैसे सुसमस्कार बन जाते हैं तो लाइस उघिवन में बहत आके बढ़ सके क्योंकि मालूम है की जैसी पढ़ाई करना चीह है बैसी पढ़ा इकरनी है यदि हम करते हैं तो बहुत ही अनुशासंता बच्चे में आएंगी और अनुशासंत में घर चलेगा तो वरकेबिलिटी आती है और वहां से अच्छा परफॉर्मस मतलब अच्छी कृति होंगी एक्शन अच्छे मां से निकलेंगी और डिफिनेटली सफलता मिलेगी तो कि लो कि घर अनुशास्ट।